pratishat kya hai और इसे कैसे कैलकुलेट किया जाता है, और सबसे अहम सवाल, आखिर इसकी ज़रूरत ही हमें क्यों पड़ती है? इन्हीं सारे सवालों के जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो बने रहें हमारे इस वीडियो में अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बानेश कुमार और आप देख रहे हैं Romancing WITH MATHEMATICS। तो समय को बिना बर्बाद किए हुए शुरू करते हैं आज की video and let's get romantic with mathematics. सबसे पहला सवाल, प्रतिशत आखिर क्या है? दोस्तों अगर आप इस प्रतिशत के शब्द को ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि यह एक्चुअली दो शब्दों से मिलकर के बना गया है। पहला प्रति और दूसरा सत। प्रति, प्रति का मतलब प्रत्येक और सत यानी कि एक सौ या फिर कहें सैकड़ा। आमतौर पे दोस्तों प्रतिशत को इस प्रकार के एक सिंबल से दर्शाया जाता है। तो चलिए अब हम प्रतिशत को थोड़ा लेमैन लैंग्वेज में समझने का कोशिश करते हैं। इसके लिए हम एक उदाहरण लेंगे। तो उदाहरण यह है कि भारत की सत्तर प्रतिशत जनता गांव में रहती है। अगर एक आम आदमी की भाषा में इसे समझा जाए तो इसका मतलब यह हुआ कि भारत के, भारत के सत्तर लोग प्रति सैकड़ा गांव में रहती है। या फिर दूसरे शब्दों में हम कहें कि अगर भारत की पूरी जनसंख्या को सौ बराबर भागों में बांट दिया जाए तो उसमें सत्तर भाग के बराबर जनता गांव में रहती है। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। तो दूसरा उदाहरण ये है कि विराट कोहली ने तीस प्रतिशत रन बाउंड्रीज द्वारा बनाया है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि जितने भी रन विराट कोहली ने बनाए हैं उनके सौ हिस्सों में से तीस हिस्सा जो है वो रन सिर्फ और सिर्फ बाउंड्रीज द्वारा बनाए गए हैं। या फिर हम कहें कि विराट कोहली द्वारा तीस रन प्रति सैकड़ा यानी प्रत्येक, प्रत्येक सौ रनों में से तीस रन जो बनाए गए हैं वो बाउंड्रीज द्वारा बनाए गए हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इसे कैलकुलेट कैसे किया जाता है। इसे कैसे कैलकुलेट करा जाता है, इसे सीखने से पहले चलिए प्रतिशत को हम एक और दूसरे तरीके से समझते हैं। प्रतिशत एक्चुअली एक भिन्न है जिस भिन्न का हर सदैव सौ रहता है। जी हाँ, प्रतिशत एक विशेष प्रकार का भिन्न है जिसके हर के स्थान पर सौ रहता है। उदाहरण के तौर पे अगर मान लीजिए कहीं पे लिखा हुआ हो पंद्रह प्रतिशत, तो आप इसे कह सकते हो पंद्रह बटे सौ। अगर मान लीजिए कहीं लिखा हुआ है बीस प्रतिशत, तो आप इसे कह सकते हो बीस बटे सौ। अगर कहीं मान लीजिए लिखा हुआ हो 37.5 percent, आप इसे कह सकते हो 37.5 percent, यानी कि 37.5 बाई हंड्रेड। तो चलिए अब इसे हम कैलकुलेट करना सीखते हैं। इसे कैलकुलेट करने सीखने के लिए हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे। मान लीजिए आपके पास एक बड़ा सा चॉकलेट है और इस चॉकलेट का ये वाला हिस्सा यानी कि चार हिस्सों में से एक हिस्सा आप खाना चाहते हो, तो हम अगर हमें ये पूछा जाए कि एक्चुअली आप चॉकलेट का कितना प्रतिशत खाना चाहते हो, तो इसे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो सबसे पहले इसे हम एक भिन्न के रूप में लिखेंगे। तो जैसा कि आप इस आकृति में देख रहे हो, आपको इन चार हिस्सों में से एक हिस्सा चाहिए, यानी उसे हम लिख सकते हैं कुछ इस प्रकार कि आपका हिस्सा है एक बटे चार। तो जैसा कि हम जानते हैं, जैसा कि अभी अभी हमने पढ़ा कि प्रतिशत एक विशेष प्रकार का भिन्न है जिसके हर के स्थान पर सदैव सौ रहता है, यानी कि हमें इसके डिनोमिनेटर यानी इसके हर के स्थान पर सौ चाहिए। उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम ये करेंगे कि इसे सौ से गुना और सौ से भागा दे देंगे और हम इस सौ को बिना हाथ लगाए बाकी सबका कैलकुलेशन करेंगे, तो हमें मिलेगा 25 से 25 बार से कट जाएगा ये चार से, तो हमें मिलेगा 25 बाय हंड्रेड। और इसका मतलब ये हुआ कि ये है 25 percent. इसका मतलब आप इस चॉकलेट का 25 percent खाना चाहते हो या फिर आपको मिलने वाला है। चलिए एक और एग्जांपल से लेते हैं। तो मान लीजिए एक बस है जिस बस के अंदर कुल 90 सवारी हैं और उनमें से 36 महिलाएं हैं, और अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए इस बस में कितने प्रतिशत महिलाएं हैं, तो इसे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो कैलकुलेट करने से पहले सबसे पहले इसे हमें एक फ्रैक्शन के रूप में लिखना होगा या फिर कहें एक भिन्न के रूप में लिखना होगा, और वो भिन्न होगा कुछ इस प्रकार 36 डिवाइडेड बाय 90। और अब हम इसे कैलकुलेट करेंगे। अब इसे percentage बदलने के लिए हम क्या करेंगे, एग्जैक्टली सेम थिंग जो हमने पहले किया था, यानी कि 100 से गुना और 100 से भागा, और इस 100 को बिना हाथ लगाए बाकी सबका कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे। एक एक जीरो काट दिया, 9 से काटा चार बार में 36, और बचा हमारे सामने 40 बटे सौ। इसका मतलब हम इसे कह सकते हैं 40 चलिए अब इसे एक और एग्जांपल से समझते हैं।
प्रतिशत।
मान लीजिए आपकी क्लास में कुल विद्यार्थियों की संख्या है 80 और जिसमें 28 लड़कियाँ हैं। तो अब आपसे मान लीजिए पूछा जाए कि बताइए कि इस क्लास में कितने प्रतिशत लड़कियाँ हैं, तो हम इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे। चलिए कैलकुलेट करते हैं। तो हम सबसे पहले इसे एक फ्रैक्शन के रूप में लिखेंगे, यानी कि 28 बटे 80, क्योंकि हमें पता करना था गर्ल्स का percentage. अब हम क्या करेंगे, जैसा कि पिछले दो कैलकुलेशन में किया था, हम इसे एक बार फिर से 100 से गुना और 100 से भागा करेंगे। तो हमें क्या प्राप्त होगा, हमें प्राप्त होगा ये चार दूने आठ सात और यहाँ पे दो, यानी कि पैंतीस बटे सौ। तो हम कह सकते हैं ये है पैंतीस प्रतिशत। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखो तो आपने देखा होगा कि हमने इस हंड्रेड को कैलकुलेट नहीं किया है और इसको बिल्कुल सेफ रखा है और उसकी जगह पे लास्ट में हम percentage लगा रहे हैं। तो सिंपली हम ये भी कर सकते हैं गुने अट्ठाईस बटे अस्सी गुने सौ, और क्योंकि डिवाइडेड बाय जो हंड्रेड हम लिख रहे थे उसकी जगह पे सिंपली हम ये percentage का साइन इसको ब्रैकेट में रखने के बाद उसे एक percentage का साइन लगा देंगे और ये बड़े ही आसानी से हमें मिल जाएगा। और हमें इस प्रकार से मिल जाएगा 35%। अब सबसे आखिरी और सबसे अहम सवाल कि आखिर हमें percent की percentage की जरूरत क्यों पड़ती है, तो इसे चलिए हम एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए राम और श्याम दो मित्र हैं और दोनों ही एक अलग-अलग एग्जाम में अपीयर हुए। राम ने वहां पे जो कुल मार्क्स का 45 मार्क्स स्कोर किया, जबकि श्याम ने साढ़े चार सौ में से तीन सौ उनहत्तर मार्क्स स्कोर किए। ये दोस्तों एक्चुअली अगर हम देखें इसको तो ये बता पाना बड़ा मुश्किल है कि दोनों में से आखिर बेहतर रिजल्ट किसका हुआ है। तो इस इन दोनों में कंपैरिजन करने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, इसे percentage में कन्वर्ट कर देंगे। तो हम क्या, तो हमें क्या मिलेगा, चलिए देखते हैं।
सौ से गुना।
और 100 से डिवाइड करेंगे और इस 100 को छोड़ करके बाकी सभी अंक, सभी अंकों का हम कैलकुलेशन करेंगे। तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ 2 और ये 45 गुने 2 यानी कि 90 बटे 100 या फिर कहें हम 90 प्रतिशत। यहीं दूसरी तरफ हम इसका भी सेम तरह से कैलकुलेशन करेंगे।
सौ से गुना सौ से भागा। कैलकुलेट करने पे हमें मिलता है, इसको नहीं टच करना है, नौ यहाँ दो, तो इकचालीस गुने दो यानी कि बयासी बटे सौ, या फिर हम कहें एटी टू परसेंट। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि राम ने percentage वाइज अगर हम देखें तो उसने नब्बे प्रतिशत स्कोर किया है, जबकि श्याम ने सिर्फ बयासी प्रतिशत। तो हम कह सकते हैं कि श्याम ने राम के मुकाबले इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, जबकि राम ने श्याम के मुकाबले काफी बेहतर परफॉर्म किया है। आशा करता हूं दोस्तों कि मैं आज आपको percentage समझाने में सफल रहा हूं। अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।